दोस्तों कंचे जिसे मार्बल बाल्स भी कहा जाता है इसके साथ तो आपने अपना बच्पन जरूर बिताय होगा या आप भी कंचों से जरूर खेलते होगे और कई बार इसी कंचे की होज़ा से अपने मम्मी से कई बार मार भी खा चुका होगे भाई मैं तो बहुत बार कंचों के फैक्ट्रियों में जहां आपको हम दिखाएं कि आखिर इतने प्यारे प्यारे कंचे बंते कैसे हैं तो चली हमारे साथ इन कंचों के अद्भुत सफर पर दोस्तों सबसे पहले रिसाइकल ग्लास और फॉल्टी मार्बल को हीटिंग मसीन में डाल कर दोस्तों के लहर को काटता है जिससे सेग्मेंट त्यार हो जाता है जिने सलग भी कहा जाता है और यही आगे जाकर आपकी खुसी का हिस्सा भी बनते हैं अब सेग्मेंट में तबदील करने के बाद इसको इस पीनिंग आयरन वील की मदद से कंचों का अकार दिया जाता है और 52 गंट की इस तरह के अनुखे कंचे हाथों की मदद से बनाई जाते हैं जिसमें कारीगर गलास के दो सिट माल करते हैं पहला ट्रांस्पेरेंट ग्लास जिससे आरपार देखा जा सकता है और दूसरा कलर जो अनुखे टेक्सर देने में मदद करता है दोस्तों सबसे पहले कारीगर एक color glass को एक लम्मा और पतला cylindrical आकार में तब्दिल कर देता है वह भी heat की मदद से और फिर transparent glass को standard overlay shape में तब्दिल कर दिया जाता है अब वह color glass का strip जैसा चाहिए होता है वैसा transparent glass पर लगाता है और फिर वापत से transparent glass का एक layer और लगाता है और यह सब लगाने का कार गर्मी में होता है याने की high temperature की निगराने में किया जाता है अब इसी तरह अलग-अलग color strips और transparent glass लगाकर कारेगर इन अनुके कंचों का निर्मान करता है और फिर वेज देता है आपकी खुसिया बनाने के लिए तो दोस्तों देखा आपने इन कंचों को आखिर फैक्टरी में कैसे बना जाता है दोस्तों अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को तीन बार लाइक जरूर कर दें और मुझे कमेंट में जरूर बताना कि कौन-कौन बच्पन में कंचों को वेजर से अपने मम्मी के आताओ से पिट चुका है बताना जरूर और यदि आप ऐसे ही हमारी अच्छे अच्छी वीडियो को देखना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे दिएगे लाल बटन को दुआ कर हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बैल आइकन को भी जरूर प्रेस करें वीडियो देखने के लिए आपका महुत-महुत धन्यवाद